नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे आज जो ऑस्कर 2023 का डिक्लेरेशन हुआ है उसमें दो भारतीय फिल्मों को सफलता प्राप्त हुई है। ऐसा पहली बार हुआ है, इतिहास में पहली बार हुआ है, भारतीय सिनेमा के इतिहास में पहली बार हुआ है कि एक ही वर्ष में दो भारतीय फिल्मों को सफलता मिली हो। तो पहली फिल्म है द एलीफेंट व्हिस्पर्स। ये एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म कैटेगरी में ऑस्कर 2023 में इसे पुरस्कार मिला है। और दूसरी फिल्म है आर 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 का जो नाटू नाटू सॉन्ग है उसे बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी में ऑस्कर मिला है। तो ये सभी भारतीयों के लिए बहुत गर्व से भरने वाली चीज़ है। यहाँ पर एक चीज़ समझने की आवश्यकता है कि आर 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 फिल्म तो लगातार जब से वो रिलीज़ हुई है पिछले एक दो वर्ष से निरंतर उसके बारे में चर्चा की जा रही है, लेकिन जो द एलीफेंट व्हिस्पर्स है इसके बारे में बहुत कम जानकारी है लोगों को, भारतीयों को। तो आइए आज बात करते हैं इसी फिल्म के बारे में और इसकी कहानी को समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए, इस फिल्म जो द एलीफेंट व्हिस्पर्स है, इस फिल्म की जो निर्देशिका हैं वो हैं कार्तिकी गोंसाल्विस। ये कार्तिकी गोंसाल्विस हैं और इस फिल्म की जो प्रोड्यूसर हैं वो हैं गुनीत मोंगा। ये गुनीत मोंगा हैं और इनके साथ एक सचिन जैन भी हैं जिन्होंने इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है। और ये फिल्म एक सिंख्या एंटरटेनमेंट कंपनी है उसके बैनर तले रिलीज की गई है। इस फिल्म को 8 दिसंबर 2022 को नेटफ्लिक्स पर इसे रिलीज़ किया गया था और इसकी टोटल जो अवधि है वो है 41 मिनट। ये 41 मिनट की एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म है। तो ये तो है इसके बारे में एक आउटलाइन। आइए अब इस फिल्म की थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करते हैं कि आखिर इसकी कहानी क्या है और कहाँ पे इसे फिल्माया गया है, क्या विशेषता है। तो देखिए, तो कहानी क्या है यानी प्लॉट क्या है। तो जो एलिफेंट व्हिस्पर्स है ये कहानी है एक कट्टू नायकन समुदाय है ये कर्नाटक में, और वो समुदाय बहुत ज़्यादा अपने आप को प्रकृति से जोड़ के रखता है। उसी समुदाय की एक कपल है जिसे कहते हैं वमन और बेला। तो ये वमन और बेला बेसिकली एक एलिफेंट को पालते हैं जिसका नाम है रघु, और उसी के साथ इनकी जो बॉन्डिंग है, फिर बाद में इसमें एक और भी हथनी जुड़ जाती है। तो उन सभी की कहानियों को, प्रकृति के साथ इनके लगाव को, ये सब दिखाने की कोशिश करती है फिल्म। सो बेसिकली क्या है कि एक कपल है वमन और बेला, और ये बेसिकली वहाँ पे कर्नाटक और जो केरल के जंगल में स्थित जो मधुमलाई फॉरेस्ट है उसके थिट्टाकाटू एलिफेंट कैंप है जहाँ पे हाथियों को रखा जाता है, वहाँ हाथियों की देखरेख करते हैं।
तो एक जंगल विभाग इन्हें एक अनाथ हाथी रघु देता है पालने पोसने के लिए और फिर ये उसके साथ धीरे धीरे जुड़ जाते हैं। तो उन्हीं के पालन पोषण, हाथी के साथ इनका जुड़ाव, नेचर के साथ जुड़ाव वगैरह को ही दिखाने की कोशिश की गई है इस फिल्म में। लोकेशन क्या है? तो इस फिल्म की बेसिकली जो लोकेशन है वो केरल कर्नाटक सीमा पे स्थित जो मुदुमलाई फॉरेस्ट है उसका एक थेप्पाकाटू एलिफेंट कैंप है, तो वहाँ पर ही इसे प्लॉट किया गया है, इस फिल्म को शूट किया गया है, तो वहीं पर है। अच्छा, अब कहानी क्या है? तो कहानी है ये दो हाथियों की बेसिकली कहानी है। एक हाथी तो जैसा मैंने आपको बताया कि वो होता है रघु, और रघु को वन विभाग वमन और बेला को सौंपता है इनको पालन पोषण करने के लिए, क्योंकि इनकी जो पेरेंट्स हैं, मतलब जो एलिफेंट के, इस रघु नामक एलिफेंट के जो माता पिता हैं उनकी डेथ हो चुकी होती है और ये भी बड़ी घायल और गंभीर अवस्था में वमन और बेला को दिया जाता है। तो ये फिर उसकी देखरेख करते हैं, फिर धीरे धीरे उसके साथ बहुत ज़्यादा जुड़ाव महसूस करते हैं और फिर ये धीरे से जो रघु है इनके परिवार का सदस्य ही बन जाता है। तो ये बेसिकली इसकी कहानी है। फिर इसके बाद क्या होता है कि एक बार जंगल में आग लगती है और उस आग के दौरान बहुत सारे हाथियों की डेथ हो जाती है। तो फिर एक और छोटा सा छोटी हथनी जिसका नाम ये अम्मू रखते हैं वो मिल जाता है। तो फिर बाद में ये स्टोरी में जो बेला है, इसके बाद बेला, रघु, अम्मू, ये सभी लोग जिस तरह से रहते हैं, वमन, बेला, रघु, अम्मू, ये एक परिवार की तरह रहने लगते हैं और धीरे धीरे इनकी बॉन्डिंग बढ़ती जाती है। ये नेचर के साथ और एक परिवार के साथ रहते हुए एक दूसरे के साथ मस्ती करते हैं, बॉन्डिंग गहरी होती है। फिर अम्मू, जो रघु और अम्मू हैं वो भी आपस में उनकी बॉन्डिंग बनने लगती है। तो ये सब धीरे धीरे दिखाया जाता है। फिर क्या होता है, एक समय ऐसा आता है कि जब वन विभाग रघु को पालने के लिए एक दूसरे जो देखभाल करने वाले व्यक्ति हैं उन्हें सौंप देते हैं। ये उसका बहुत विरोध करते हैं, बहुत दुखी होते हैं, बहुत इनके इन्हें समय लगता है, यानी रघु, अमू, अम, वमन और बेला, इन सभी को बहुत समय लगता है, बहुत ये दुखी होते हैं इससे निकलने से कि रघु अब इनके जीवन में नहीं है, वो कहीं और चला गया है। फिर धीरे धीरे जो वमन और बेला हैं वो फिर अमू से जुड़ जाते हैं और अमू का ही पालन पोषण में वो पूरा टाइम अपना देने लगते हैं। इस तरह से ये फिल्म का एंड होता है। तो फिल्म बेसिकली डॉक्यूमेंट्री पैटर्न पे है, जिसमें हाथियों के साथ जो लगाव है लोगों का, हाथी बहुत ही समझदार जानवर होते हैं, बहुत ही जल्दी वो परिवार के साथ घुल मिल जाते हैं। तो ये सभी दिखाने की और प्राकृतिक संरक्षण के कोशिश की गई है। यहाँ पर एक चीज़ और भी है कि ये जो जो बमन और बेला हैं, इनकी भी बाद में शादी होती है आपस में, तो वो सब भी दिखाने की कोशिश की गई। लेकिन मूल रूप से ये एक जानवर, इंसान, प्रकृति, पर्यावरण, इन सभी के ऊपर आश्रित है। तो बहुत अच्छी फिल्म है, बहुत बढ़िया ढंग से फिल्माई गई है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इस फिल्म को नेटफ्लिक्स ने रिलीज़ किया, जो कि प्योर कमर्शियल फिल्म को रिलीज़ करने वाला एक प्लेटफॉर्म है। तो उन्होंने अगर इस फिल्म को रिलीज़ किया तो निश्चित तौर पर वे भी बधाई के पात्र हैं, क्योंकि आमतौर पर कमर्शियल फिल्मों को वो रिलीज़ करते हैं। इसके अलावा जो कार्तिका गोंसाल्विस हैं, उन्होंने बहुत बढ़िया इसके निर्देशन किया है। तो इस तरह की फिल्में निश्चित तौर पर ऑस्कर मिलना एक बात को पुनः सिद्ध करता है कि भारत में, भारत की जो प्रकृति है, नेचर है, गांव है, जो हमारे विभिन्न पर्यावरण से जुड़े हुए क्षेत्र हैं, उनमें बहुत सी कहानियां हैं। तो बस ज़रूरत है उनमें से कहानियां निकाल के उन्हें प्रस्तुत करने की, और सही ढंग से प्रस्तुति की जाएगी तो निश्चित तौर पर ये ऑस्कर प्राप्त होगा। धन्यवाद।